हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे कि आपके जो पार्टनर हैं वो आज सुबह सुबह आपके बारे में क्या कुछ सोच रहे थे। ठीक है, रीडिंग का टॉपिक हमारा यही रहेगा और देखेंगे कि क्या कुछ सोच रहे थे आपके पार्टनर आपके बारे में, क्या फील कर रहे थे, उनके इमोशंस क्या रहे, फीलिंग्स क्या रहीं, क्या कुछ चीज़ें निकल के आती हैं, हम सारी चीज़ें देखने वाले हैं आज के अपनी इस रीडिंग में। हम आपके लिए भी कुछ कार्ड्स निकालेंगे, आपकी भी एनर्जी को चेक करने वाले हैं, देखेंगे कि आप क्या फील करते हो या आपके दिल में क्या फीलिंग्स हैं, इमोशंस हैं। ठीक है, सो वो चीज़ें भी हम आज के अपनी इस रीडिंग में देखने वाले हैं। तो चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट, देखते हैं क्या कार्ड्स निकल के आते हैं आप सबके लिए। ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग है और कलेक्टिव है, ठीक है। और जो लोग भी जो है पर्सनल tarot रीडिंग लेना चाहते हैं, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए। ओके, चलिए देखते हैं, फोकस कीजिए आप कार्ड्स के ऊपर, अपने पार्टनर के ऊपर। ओके, गाइड करें एंजल्स। ओके, गाइड करें angels. Okay, very nice, very nice. पहला कार्ड निकल आया है, देखते हैं आपके पार्टनर के लिए। Okay okay okay, bottom of the deck देखते हैं। नंबर है ट्वेंटी सिक्स। सो ट्वेंटी सिक्स आपकी या फिर आपके पार्टनर की एज हो सकती है। आपके पार्टनर जो है ना, ऐसा लगता है जैसे कि काफ़ी मेहनती भी हैं और अपने लक को है ना मानकर चलते हैं, ऐसा मुझे फील हो रहा है। लक जैसे होता है ना कि कोई इंसान ऐसा होता है कि अपने लक के ऊपर ही सब कुछ मान के चलता है कि मेरा लक होगा तो ये होगा, मेरा लक होगा तो वो होगा, है ना। तो लक को मानने वाले आपके पार्टनर मुझे दिखाई दे रहे हैं। ऐसा लगता है कि लक के ऊपर डिपेंड रहना है ना आपके पार्टनर की एनर्जी में है।
लक, हैप्पीनेस, प्रोस्पेरिटी, ये एनर्जी मुझे नज़र आ रही है कि जैसे कि लक जो होता है ना कि आ, हम अपने लक को लेकर के चलते हैं, वैसे ही आपके पार्टनर की फीलिंग्स मुझे नज़र आ रही है कि ये पर्सन लक के ऊपर काफ़ी डिपेंड होते हैं और डिवाइन एंजल्स है ना, इसके ऊपर काफ़ी ट्रस्ट करने वाले आपके पार्टनर मुझे नज़र आ रहे हैं। सो यस, मैं कह सकती हूँ कि आपके पार्टनर के अंदर वो डिवाइन वाली एनर्जी है, या कहें तो डिवाइन के ऊपर, एंजल्स के ऊपर काफ़ी ट्रस्ट करते हैं आपके पार्टनर। यस, नंबर 26, 26 आपके पार्टनर की एज हो सकती है या फिर डेट ऑफ बर्थ हो सकती है 26, या फिर नंबर 8। नंबर 8 भी दिखा रहा है कि आप दोनों का जो रिलेशन है वो आ, आप दोनों का जो रिश्ता है ना, ये कोई ऐसा वैसा रिश्ता नहीं है, कहें तो ये डिवाइन की तरफ से, एंजल्स की तरफ से है ये रिश्ता, और काफ़ी काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्टिव रिश्ता भी कह सकते हैं कि ये है, ठीक है। आपके पार्टनर के पास बहुत सारे सीक्रेट्स हैं, ऐसा मुझे फील हो रहा है। आपके पार्टनर कहीं ना कहीं ये पर्सन अपने प्रोजेक्ट में कहीं ऐसी जगह बिज़ी हैं जहाँ पे कह सकते हैं कि ये अपना ध्यान जो है ना आपकी तरफ जो है लाना नहीं चाहते हैं। ये पर्सन की फीलिंग्स मुझे ऐसी फील हो रही है जैसे कि ये जो पर्सन है अपने आप को छुपा के रखना चाहते हैं, ये आपका सामना नहीं करना चाहते हैं। मैं देख पा रही हूँ कि ये पर्सन जो है ना आपका सामना नहीं करना चाहते हैं, ये ऐसा ऐसा दिखाना चाहते हैं कि नहीं अभी जो है ना मैं बहुत बिज़ी हूँ, मैं बहुत ज़्यादा कुछ कर रहा हूँ, मैं अपनी लाइफ में स्टडी में बिज़ी हूँ या अपने करियर में बिज़ी हूँ, फोकस कर रहा हूँ, कहीं और फोकस कर रहा हूँ। सो यस, ये जो पर्सन है ना काफ़ी ज़्यादा अपने आप को बिज़ी रखने की कोशिश कर रहे हैं। ये पर्सन हो सकता है कि कुछ रिसर्च का भी काम करते हों, क्योंकि मुझे यहाँ पे रिसर्च भी एनर्जी में दिखाई दे रहा है, रिसर्च से रिलेटेड कुछ ऐसी चीज़ें दिखाई दे रही हैं, ठीक है। सो वो भी दिख रहा है मुझे। ओके, नंबर 11 का कार्ड है। आप लोग इस कार्ड में सिर्फ नंबर को नोट करना, ठीक है। नंबर 19, हम्म, इस कार्ड को देखते मुझे एक अलग सी वाइब फील हो रही है। Number 29, number 38, number 18 and number है मेरे पास 22, एंजल नंबर।
सो ट्वेंटी नाइन एज हो सकती है, थर्टी एट एज हो सकती है, ये ट्वेंटी नाइन डेट भी हो सकती है। ओके, बात करते हैं कार्ड्स की। तो कार्ड्स मुझे काफ़ी क्लियर वे में बता रहे हैं आपके कुछ कुछ ऐसी बातें जो कि शायद आप नहीं जानते हो अभी तक, अभी तक रीडिंग जाने से पहले शायद अभी तक आप नहीं जानते हो। सो वो बातें मैं आपसे बताने जा रही हूँ। आपके पार्टनर है ना, बहुत हाइड रखने वाले इंसान है, अपनी फीलिंग्स को, अपने इमोशंस को, अपने आप को काफ़ी ज़्यादा हाइड रखना पसंद करते हैं। खुल के किसी से बात करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ये पर्सन की एनर्जी मुझे ये दिखाई दे रही है। मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर जो है ना काफ़ी गुस्से में आते हैं, काफ़ी ज़्यादा गुस्सा, काफ़ी ज़्यादा एटीट्यूड दिख रहा है मुझे। और ये पर्सन ने गुस्से में आपका आम, ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपको वो वर्ड्स बोल दिए हैं जो आप एक्सपेक्ट नहीं करते थे। मुझे दिखता है कि ये पर्सन काफ़ी परेशान है, काफ़ी ज़्यादा परेशान है। मैं देख पा रही हूँ कि ये जो पर्सन है ना, ये पर्सन ने अपने गुस्से पे काबू करने की कोशिश की है। मुझे जहाँ तक लगता है कि ये पर्सन हमेशा ही आपके ऊपर ब्लेम करते रहते हैं, या आप दोनों के बीच में गैप क्यों हुआ, आप दोनों एक दूसरे से दूर क्यों हुए, काफ़ी कुछ जो है ये पर्सन बताने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये पर्सन बता नहीं पाते हैं। मैं ये भी देख पा रही हूँ जैसे कि ये जो पर्सन है आपको लेकर, अपनी फीलिंग्स को लेकर, अपने इमोशंस को लेकर के काफ़ी क्लियर हैं, लेकिन यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि किसी के बहकावे में आकर के इनको गुस्सा आ जाता है, या फिर कहें तो गुस्से वाली एनर्जी आपके पार्टनर की है, मतलब गुस्सा आना इनका लाजमी है। मुझे ऐसा फील होता है कि आपके पार्टनर ज़्यादा गुस्सा करते हैं, ठीक है। मुझे ऐसा फील होता है जैसे कि ये पर्सन आपको अटेंशन भी नहीं देते हैं, और आप जब इनसे शिकायतें करते हो, जब आप इनसे बोलते होगे कि आप मुझे अटेंशन नहीं देते हो या आप मुझे वो प्यार नहीं देते हो जो मैं डिज़र्व करता हूँ या करती हूँ, सो उसकी कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है। सो वो वो एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही कि नहीं, ये जो पर्सन है ना आपके काफ़ी ज़्यादा आपसे जो है वो प्यार मोहब्बत है ना वो करने वाली एनर्जी में मुझे नज़र आ रहे हैं। सो यस, मुझे ऐसा फील होता है कि ये पर्सन जो है ना आपके लिए जो है इनके दिल में प्यार है, लेकिन वो बहुत अंदर के जो है ना जेलस फील करने वाले, इनसिक्योर फील करने वाले पर्सन ये पर्सन, ठीक है। हमेशा अपने आप पे कॉन्फिडेंट होता है इनको, लेकिन सामने वाले या फिर आपके ऊपर हमेशा इनको डाउट रहता है। ये पर्सन की एनर्जी भी मुझे ऐसा फील करा रही है कि यस, ऐसी भी बात है।
देखिए, ये पर्सन को ऐसा लगता है कि मैं लॉयल हूँ और मैंने अपनी लॉयल्टी दिखाई है या मैंने अपनी फ्रेंडशिप दिखाई है या मुझे जैसा रहना चाहिए, रियल रहना चाहिए, वैसे मैं रियल रहा हूँ या रियल रह कर मैंने उसे उसे दिखाया है। लेकिन यहाँ पे ये दिख रहा है कि ये जो पर्सन है ना, ये जो पर्सन है, आप, आपके ऊपर थोड़ा सा कहते हैं ना कि कोई हल्का सा पिन भी मार देता है ना तो ये पर्सन बमक जाते हैं, ठीक है। बमकने का मतलब यही है कि ये पर्सन गुस्सा हो जाते हैं और चीखने लगते हैं, चिल्लाने लगते हैं, कई कई बार अपना आपा खो बैठते हैं ये पर्सन। सो यस, मुझे यहाँ पे दिख रहा है ये पर्सन ने जो भी आपका विश्वास तोड़ा है, अब इस पर्सन को आपका विश्वास जीतना है। आपके पार्टनर की फीलिंग्स मुझे दिख रही हैं कि आपका विश्वास जीतना है और आपको अपने करीब जितना ये पर्सन ला सकते हैं उतना ये पर्सन अपने करीब लाना चाहते हैं। मैं यहाँ पे यही देख पा रही हूँ। ये पर्सन का दिख रहा है कि ये जो पर्सन है ना, यहाँ पे आ, अपने वर्कलोड की वजह से हालांकि अभी परेशान है। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि अपने वर्कलोड की वजह से परेशान है। हो सकता है कि कोई गवर्नमेंट जॉब हो इनकी, जहाँ पे इनके ऊपर काफ़ी वर्कलोड भी हो, अथॉरिटी हो, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर के ऊपर अथॉरिटी है। ये जो पर्सन है, मुझे यहाँ पे ये फील हो रहा है जैसे कि आ, ऐसा दिख रहा है ना जैसे कि आ, आ, आपके पार्टनर जो है ना यहाँ पे आ, अपने काम की वजह से या फिर कहें तो किसी फीमेल पर्सन की वजह से यहाँ पे आपसे दूर हैं। कोई फीमेल पर्सन, क्योंकि यहाँ पे female person main main lead में यहाँ कोई फीमेल पर्सन आई है, तो यस फीमेल पर्सन कोई हो सकती है जिसकी वजह से जो है ना आपके और आपके पार्टनर के बीच में ये दूरी आई है, ये गैपिंग आई है। ये पर्सन के दिल में, दिमाग में हमेशा हमेशा कोई गेम खेलता, मतलब कि कोई गेम खेलता है, ठीक है। इनके दिल दिमाग से जो है ना हमेशा कोई गेम खेलता है, यानी कि आपके साथ जब भी इस पर्सन को आता हुआ कोई इंसान देख लेता है, जैसे कि ये लेडी है कोई, आ, ये लेडी अगर देख लेती है ना तो आ, कहीं इनके मन में वो एक होता है ना जैसे कि जेलसी की भावना आने लगती है, और ये जेलसी की भावना की वजह से आप दोनों के बीच में जो है यहाँ पे गैपिंग आने लगती है। यानी कि कहे तो इस रिलेशनशिप में एकदम से जो नो कॉन्टैक्ट जोन है वो अचानक से ही आता है, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि जो चीज़ें होनी चाहिए वो चीज़ें हो नहीं पाती हैं, है ना, तो रियलिटी में कन्वर्ट नहीं हो पाती हैं जो कि एक्सपेक्टेशंस होती हैं।
मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर है ना, ये पर्सन आपके तरफ आने की जब जब कोशिश कर रहे हैं तब तब इस पर्सन के ऊपर कोई रेस्ट्रिक्शंस लगाए जा रहे हैं। ऐसा लगता है जैसे कि मत मिलो, क्या फ़ायदा, वैसे लोगों से मिलने का क्या फ़ायदा, तुम क्यों मिलते हो, क्यों बातें करते हो। कुछ लोग हैं जो कि आपके पार्टनर को मैनिपुलेट करते हैं, हमेशा हमेशा ही आपके खिलाफ मैनिपुलेट करते हैं, हमेशा ही ऑप्शंस दिखा देते हैं कि अरे यार तुम्हारे पास तो ये भी है, वो भी है, वो भी है, तुम क्या उसके पीछे पड़े हो, ठीक है। तो ये एनर्जी भी दिखाई दे रही है मुझे। मुझे ऐसा फील होता है जैसे कि आपके पार्टनर को एहसास ज़रूर है कि आप अभी तक तो लॉयल रहे हो इनके साथ, लेकिन इनके मन में जो कहते हैं ना कि जो डाउट हो जाता है एक बार, वो जब तक क्लियर ना हो तब तक हमारे दिल से दिमाग से निकल नहीं पाता है। तो यस, यही दिख रहा है मुझे। आपके पार्टनर के पास ऑप्शंस भी हैं। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि ये थर्ड पार्टी इनकी लाइफ में इनकी कोई फ्रेंड हो सकती है जो कि इनसे प्यार करती है और इनकी वजह से जो है ना, एक होता है ना कि यही जो है आपके करीब नहीं आने दे रही हैं ये पर्सन को, ठीक है। मुझे यहाँ पे चॉइसेस भी दिखाई दे रहे हैं आपके पार्टनर के पास। सो यस, दो दरवाजे हैं, एक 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 बंद है, एक खुला है। आप लोग देखो तो यहाँ पे जो है ना एक दरवाज़ा नहीं, दोनों दरवाजे खुले हैं, एक ज़्यादा खुला है, एक कम खुला है। यस, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है, ऑप्शंस हैं। ये पर्सन यहीं से डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, क्रॉस रोड पे खड़े हैं कि ये पर्सन अब किधर जाए, इधर जाए या इधर जाए, ठीक है। तो ये पर्सन कंफ्यूजन में है, हंड्रेड परसेंट ये पर्सन कंफ्यूजन में है और ये पर्सन के पास चॉइसेस अवेलेबल हैं। ऐसा दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन क्या करे क्या ना करे, कौन सा स्टेप ले, कैसे ले, है ना। ये पर्सन डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, एकदम से डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं। मैं देख पा रही हूँ कि ये जो पर्सन है इनको जो है ना बेस्ट से बेस्ट पर्सन चाहिए, बेस्ट से बेस्ट अपॉर्चुनिटी चाहिए अपनी लाइफ में, लेकिन ये पर्सन किस तरीके से आपके तरफ जा सकते हैं इनको कोई आइडिया नहीं लग रहा है। ये पर्सन कैसे जाएंगे इनको कोई आइडिया नहीं लग रहा है। ये पर्सन का क्या होना है इनको कोई आइडिया नहीं लग रहा है। मुझे ऐसा फील हो रहा है आपके कार्ड्स में। यस, ये पर्सन हालांकि आपके बारे में ज़्यादा सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं, आपको फील करते हुए ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं। मुझे ऐसा फील होता है जैसे कि आपके जो पार्टनर है ना, देखिए आपके जो पार्टनर हैं एक तरीके से कह सकते हैं कि आपके बारे में ज़्यादा सोचते हैं, या फिर कहें तो आपके आ, आपके थॉट्स जो है ना ज़्यादा आते हैं इनको। जब ये पर्सन जो है कोई बुक पढ़ते हैं या फिर कुछ ऐसा करते हैं तब इनके दिल दिमाग में जो है ना पहली जो सोच है वो आप आते हो, क्योंकि एक एक भूमिका जो होती है ना अपनी लाइफ में, एक बेस्ट पर्सन होता है हमारी लाइफ में, हर स्टोरी होती है, अलग-अलग हर किसी की स्टोरी होती है, तो उस स्टोरी का मेन किरदार जो है वो आप मुझे नज़र आ रहे हो।
यस, मुझे ऐसा फील होता है जैसे कि आप आप जो है ना इनके दिल दिमाग से निकलते ही नहीं हो, चाहे ये पर्सन कितना भी ट्राई कर ले, कितना भी कुछ कर ले, बट आप इनके दिल दिमाग से नहीं निकल पाते हो। मैं देख पा रही हूँ कि ये जो पर्सन है ना काफ़ी ज़्यादा अलग सी फीलिंग्स या अलग से इमोशंस को ले करके है ना ये पर्सन सोचते हुए, विचार करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। और मुझे ऐसा भी फील होता है जैसे कि एक समय ऐसा भी आता है जब इनको लगता है कि चलो मैं ठीक है, मैं डिसीज़न ले लूँगा, मैं डिसीज़न ले लूँगा, लेकिन ये जो पर्सन है इनको लगता है कि नहीं मैं नहीं चल पाऊँगा, मैं जो है ना मैं जो है नहीं चल पाऊँगा। ये पर्सन बस अपने कनेक्शन को समझते हैं कि हाँ ये जो कनेक्शन है ये बदलेगा, ये कनेक्शन जो है ये पूरा होगा, ये कनेक्शन ऐसे आधा अधूरा नहीं रहेगा। हम दोनों के बीच में दूरी ज़रूर है बट हम दोनों को एक होने से कोई रोक नहीं सकता है। आपके पार्टनर सोचते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं, आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा डील करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऐसा दिखता है जैसे कि आपको लेकर के जो इनके थॉट्स हैं ना काफ़ी क्लियर वे में है कि नहीं आप ही आप, है ना, आप ही आप, आप इनके दिल में हो, आप इनके दिमाग में हो और आप ही से इनका सब कुछ जुड़ा हुआ है। मुझे ऐसा फील हो रहा है कार्ड में। गाइड करें एंजल्स। ओके, गाइड करें एंजल्स। ओके, गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स, गाइड करें angels. Ten of swords, yes, ये जो पर्सन है काफ़ी ज़्यादा परेशान है, आपका कोई कॉल कोई मैसेज नहीं आने की वजह से काफ़ी परेशान है ये पर्सन, ठीक है। मुझे ऐसा फील होता है जैसे कि ये पर्सन का दिल दहल गया है, ये पर्सन के दिल दिमाग में कुछ बातें रह गई हैं, कुछ बातें ऐसी हो गई हैं जो ये पर्सन निकाल नहीं पा रहे हैं, ठीक है। ये पर्सन बहुत ज़्यादा पेन में दिख रहा है मुझे और कुछ आपकी पुरानी बातें इनको बार-बार याद आ रही हैं, कुछ पुरानी बातें, कुछ पुरानी यादें, कुछ ऐसी चीज़ें ज़रूर हैं आप दोनों के बीच में जो कि ये पर्सन नहीं कर पा रहे हैं। मैंने पहले भी कहा कि थर्ड पार्टी है आप दोनों के बीच में। सो यस, थर्ड पार्टी की निगेटिविटी की वजह से ही आप दोनों के बीच में सेपरेशन चल रहा है। आपके पार्टनर मजबूर हैं उस थर्ड पार्टी की बातें मानने को, या कहे तो उस थर्ड पार्टी के बातों में आकर के अपने आप को एक होता है ना कि स्टैंड लेना या फिर कहे तो अपने आप के लिए सब कुछ करना, ठीक है। ये पर्सन एक तरफ तो सोच भी रहे हैं कि ठीक है मैं कर लूँगा या कर लूँगी, लेकिन फिर ये पर्सन नहीं हो पा रहा है इनसे, ठीक है। मैं यहाँ पे यही देख पा रही हूँ कि नहीं, ये पर्सन जो है ना बहुत निगेटिविटी के साथ है, निगेटिव इंसान के साथ है ये पर्सन, ठीक है। ये पर्सन जो है ना आपके बारे में सोच रहे हैं, लेकिन यहाँ पे ये भी सोच रहे हैं कि यार उसका क्या होगा, इसके साथ जाऊँगा तो उसका क्या होगा, या फिर आ, क्या जाना सही रहेगा, क्योंकि ये पर्सन ये पर्सन आपको लेकर के ज़्यादा सोच रहे हैं ना, ये पर्सन आपको लेकर के ज़्यादा सोच रहे हैं और आप ही का इंतज़ार कर रहे हैं। ये पर्सन की फीलिंग्स, इस पर्सन के इमोशंस मुझे क्लियरली नज़र आ रहे हैं, ठीक। मुझे ऐसा फील होता है कि चलो ठीक है, कोई बात नहीं, ऐसा है वैसा है, ये है वो है, बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। यस, मुझे बहुत सारी चीज़ें दिखाई दे रही हैं। यस, मुझे ऐसा दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक प्यारा सा कनेक्शन भी दिख रहा है, एक प्यारी सी एनर्जी भी दिखाई दे रही है, लेकिन ये कनेक्शन जो है ये कब पूरा होगा, कैसे होगा, आपके पार्टनर बस इंतज़ार कर रहे हैं कि हाँ ठीक है, इंतज़ार करते हैं कि क्या होता है। फाइव ऑफ पेंटिकल्स, यस, आपसे मिल नहीं पा रहे हैं या आपके साथ एक लॉस फील कर रहे हैं, आपके बगैर लॉस फील कर रहे हैं, आप हो नहीं इनके साथ, तो यस लॉस की तो बात है ही। यहाँ पे दिख रही है कि ये पर्सन जो है ना बहुत लॉस फील कर रहे हैं आपको लेकर के, बहुत इनके दिल दिमाग में जो है ना लॉसेज होते हुए दिखाई दे रहे हैं, लॉस फील करते हुए ये पर्सन मुझे नज़र आ रहे हैं, ठीक। मुझे यहाँ की एनर्जी के अनुसार से यही दिख रहा है कि इनको लॉस फील हो रहा है। आपके पार्टनर के अंदर, आपके पार्टनर के दिल दिमाग में एक डर सा बैठ गया है, वो मैं देख पा रही हूँ। The star की एनर्जी है। आपके पार्टनर के अंदर एक होप मैं देख पा रही हूँ कि यस, आपके पार्टनर के अंदर एक होप है कि ठीक है, वो बात नहीं कर रहा है या नहीं कर रही है तो मैं करके देखता हूँ या देखती हूँ, देखते हैं कि क्या होता है क्या नहीं होता है, कैसे होता है कैसे नहीं होता है, बैलेंस करके देखते हैं कि क्या है क्या नहीं है, चीज़ें कैसे होंगी कैसे नहीं होंगी, कुछ समझ में नहीं आ रहा है आपको। आपको बस यही लग रहा है कि मतलब आपके पार्टनर की ऐसी फीलिंग्स है ना कि मैं उसकी तरफ इस तरीके से बेकाबू क्यों हो रहा हूँ, या मैं उसके कंट्रोल में क्यों आ रहा हूँ, या उसकी तरफ मुझे इतना अट्रैक्शन क्यों हो रहा है। आपके पार्टनर बार बार सोच रहे हैं कि क्यों हो रहा है ये सारी चीज़ें मेरे साथ, क्या ये होना ज़रूरी है मेरे साथ, क्या ये सारी चीज़ें मैं डिज़र्व करता हूँ या करती हूँ। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर के दिल दिमाग में तो है ये सारी बातें, ये सारी चीज़ें, ठीक है, जो कि मुझे नज़र आ रही हैं। ओके, गाइड करें एंजल्स।
ये आपकी एनर्जी है। नंबर थर्टी थ्री, बहुत प्यारा कार्ड आया है आपके लिए। मुझे गाइड करें एंजल्स, मेरे व्यूअर्स के लिए गाइड करें। फोर्टी थ्री, हम्म, ठीक है। Thirty one, very nice. Number four, twenty eight, okay, and number nine, bottom of the deck है यहाँ पे नंबर थर्टीन। एक बेबी भी दिख रहा है मुझे, बेबी ऐसा दिख रहा है जैसे कि न्यू बिगनिंग करना चाहते हो आप, फ्रेश स्टार्ट करना चाहते हो। ऐसा लगता है जैसे कि सपना आपका है कि एक बहुत ही प्यारी सी खूबसूरत सी न्यू बिगनिंग हो रिलेशनशिप में, कुछ बड़ा बदलाव आए, कुछ ऐसा चेंज आए जिससे आपको भी अच्छा लगे और आपके पार्टनर को भी अच्छा लगे, है ना। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि एक न्यू बिगनिंग की ज़रूरत है आप दोनों के रिश्ते में, आपको ऐसा फील होता है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आप जो है ना अब जो है ऐसा फील कर रहे हो जैसे कि आप शायद उस समय मैच्योर नहीं थे, उस समय अपने पार्टनर के साथ जब आप रिलेशनशिप में थे उस समय मैच्योर नहीं थे, इनके इनकी बातों को नहीं समझ पाए, इनकी वादों को, झूठे वादों को नहीं समझ पाए, क्यों किया आपने ऐसा, या फिर आपके साथ ऐसा कैसे हो गया, ये बार बार फील करते हुए दिखाई दे रहे हो। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है जैसे कि आप जो है ना अपने आप को ब्लेम बहुत अच्छे तरीके से कर रहे हो, बहुत अच्छे तरीके से ब्लेम कर रहे हो कि अरे यार ये मैंने अपने आप के लिए ही गड्ढा खोद लिया था या खोदा था, ठीक है ना। सो वो दिख रहा है मुझे। आप जो है अपनी लाइफ को बहुत ब्यूटीफुल बनाना चाह रहे हो। अभी जो है फ़िलहाल जो जो दिल टूटा है आपका या जो तकलीफ़ हो रही है आपको, उससे आप रिकवरी चाहते हो अपनी, आप रिकवर होना चाहते हो। आप नहीं आप नहीं चाहते हो कि आप वैसे रिलेशनशिप में जाओ जहाँ पे आपको कुछ ना मिले, आपको सिर्फ पेन मिले, सिर्फ आपको वही सारी चीज़ें मिले जो कि जो कि अनबिलीवेबल हो, ठीक है। आप चाहते हो कि आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ आएँ, है ना, आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ आएँ। आपको चाहिए कि आपके लाइफ में आपको लव चाहिए, ठीक है, आपको लव चाहिए, लेकिन वैसा पर्सन चाहिए जो कि आपके लिए लॉयल रहे, ठीक है, आपको ब्लेम ना करे। आपको बहुत स्मार्ट पर्सन चाहिए, बहुत मैच्योर पर्सन चाहिए, आपको मेहनती इंसान काफ़ी पसंद है, ठीक है, मेहनती इंसान काफ़ी पसंद है। सो यस, मुझे ऐसा फील होता है।
कि आपके दिल में अब जो है ना आपने अपना दिल लॉक कर लिया है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि आपके साथ जो भी कुछ चीज़ें हुई हैं ना, उन सारी चीज़ों से आपने बहुत कुछ सीखा है, बहुत सारी कुछ चीज़ें सीखी हैं। और मैं देख पा रही हूँ कि अब जो है ना, अब जो है आप अपने लाइफ में उसी पर्सन को अपने दिल में लेकर के आओगे जो उसको जो है हर तरीके से, हर तरीके से आपको फील करवाएगा कि वो आ, मतलब आप उनके साथ सिक्योर हो या आप जो है उनके साथ एकदम हैप्पीली रहोगे या रह सकते हो। सो यस, ये जो पर्सन है ऐसा फील कराना चाहते हैं आपको, ठीक है, आप उनको फील कराना चाहते हो। मैं देख पा रही हूँ कि आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और आप वैसे ही चीज़ें करना चाहते हो। मैं देख पा रही हूँ कि यस, आप जो है ना अपने आप को थोड़ा सा हील भी करते हुए दिखाई दे रहे हो। अपने पार्टनर के सामने आने से पहले अपने आप को पूरी तरीके से जो है ना बदल देना चाहते हो आप। हम्म। मुझे लगता है कि आपके पास सब कुछ है, आपके पास सब कुछ है, लेकिन आपका क्या हो रहा है ना कि आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है, आपको आगे बढ़ने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है। मुझे लगता है कि आप जो है ना अपनी डेस्टिनेशन में पहुंचना चाहते हो, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है, थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है कि मैं क्या करूँ, क्या ना करूँ, कैसे करूँ, है ना। होता है ना कि क्या रिलेशनशिप में आगे बढ़ जाऊँ या फिर इसको छोड़ दूँ, क्या डिसीज़न लूँ मैं, है ना। यहाँ पे ये दिख रहा है डिसीज़न लेना यहाँ पे बहुत ज़्यादा अलग सा दिख रहा है, डिसीज़न नहीं ले पा रहे हो आप। आप अपने आप को कंट्रोल कर रहे हो, अपने ईगो को कंट्रोल कर रहे हो, ठीक है। आप अपने कॉन्फिडेंस लेवल को आगे लेके जाना चाहते हो, आप जो करना चाहते हो उसके बारे में सोच रहे हो। आपको अपनी लव लाइफ के चक्कर में उतना अभी नहीं पड़ना है, आपको अपने करियर के ऊपर फोकस करना है, आपको अपनी जॉब के ऊपर फोकस करना है। अभी फ़िलहाल आपका क्या है ना कि करियर है तो सब है, ठीक है, करियर है तो सब है, क्योंकि आपको अपना एक घर लेना है, आपको स्टेबिलिटी चाहिए, ठीक है। आपका दिख रहा है कि एक बहुत ही प्यारा खूबसूरत सा घर लेने का सोचा है या लैंड लेने का सोचा है, क्योंकि दिख रहा है कि घर से रिलेटेड कुछ चीज़ें आ रही हैं आपके सामने, ठीक है। तो आपके पार्टनर आपके साथ जो है ना आए ना आए, बट आपको सपने अपने पूरे करने हैं। आपने सीख ले लिया है इस पर्सन से कि हर कोई इज्जत आपकी नहीं कर सकता, आपकी क्या किसी की हर कोई इज्जत नहीं कर सकता। और आज के टाइम में कोई लॉयल नहीं है, बहुत कम लोग ऐसे हैं जो कि लॉयल हैं और एक ही पर्सन के साथ रह रहे हैं, ठीक है। सो वो एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। गाइड करें एंजल्स, ओके, गाइड करें एंजल्स।
Five of wands, yes, आपके मन में कभी-कभी हज़ार सवाल चल रहे हैं, आपके मन बहुत परेशान चल रहा है। कभी मन कर रहा है कि यार सारे रिश्ते नाते छोड़ दूँ, संन्यास ही ले लेती हूँ या ले लेता हूँ, सॉरी संन्यासी ले लेता हूँ या ले लेती हूँ, क्योंकि इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है ना आपकी लाइफ में ये मतलब आपने सोचा ही नहीं था, कभी भी नहीं सोचा था कि अरे यार ये प्रॉब्लम्स आएंगी, वो प्रॉब्लम्स आएंगी, ठीक है। तो वो चीज़ें जो है ना मुझे नज़र आ रही हैं। मुझे ऐसा फील होता है कि यस आपके और आपके पार्टनर के बीच में बहुत सारी चीज़ें हैं ऐसी, ठीक है। सो आपका मन बहुत परेशान है, आप अपने आप को हील करना चाहते हो, कहीं दूर चले जाना चाहते हो, कहीं शांत सा माहौल हो, कहीं दूर जा कर के अपने आप को हील करना, अपने आप को डील करना। ऐसा लगता है जैसे कि आपके साथ जो है ना इस रिश्ते को जो है मतलब एक होता है ना कि हाँ आपके साथ आना है, ठीक है, आपके साथ करना है, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके साथ आना है, आपके साथ रिलेशनशिप को करना है, हील करना है। रिश्ते काफ़ी अच्छे हो जाएंगे, रिश्ते काफ़ी अच्छे हो जाएंगे। यहाँ पे ऐसा फील हो रहा है कि आप अपने आप को हील कर लोगे ना तो आपका ईश्वर जो आपके साथ करेगा वो बेस्ट करेगा, या आपका ईश्वर आपको कभी छोड़ेगा नहीं, ठीक है, आपका साथ हमेशा देगा और आपके लिए जो बेस्ट होगा वो करके देगा। तो यस, आपकी भावनाएं ऐसी हैं, काफ़ी क्लियर हैं। आप जो है ना, आप जो है ना अब बदल जाना चाहते हो, पूरी तरीके से बदल जाना चाहते हो। जैसे आपके पार्टनर ने आपको नो कांटेक्ट जोन, जोन में डाला और तड़पे तरसे, लेकिन फिर भी कुछ नहीं हुआ। अब जो है ना, अब आप अपने आप को बदल देना चाहते हो, टोटली बदल देना चाहते हो कि नहीं चलो ठीक है, कोई बात नहीं है, मैं आगे बढ़ जाऊंगा या आगे बढ़ जाऊंगी, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि ये जो रिश्ता है ना, ये जो रिश्ता है ना, ये काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत जो है ना होता हुआ दिख रहा है। थ्री ऑफ कप्स का कार्ड। आप जो है अपने आप को हील करना चाहते हो। आपको लगता है कि आपके लाइफ में कोई नया पार्टनर आना चाहिए, आपको लगता है कि आपको किसी नए पर्सन के साथ जो है ना जाना चाहिए। आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है कि क्या करूँ क्या ना करूँ। आपके पास ऑप्शंस भी हैं, आप किसी ना किसी को देख भी रहे हो, सोशल मीडिया के थ्रू हो सकता है कनेक्शन हो आपका, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये दिख रहा है कि थोड़ा कंफ्यूजन है आपको, ऐसा लगता है कि क्या करूँ मैं, थोड़ा एक होता ना कि चेंज लाना, तो वो चेंज जो है ना कहीं कहीं आप नहीं लाना पसंद करते हो या नहीं लाना चाह रहे हो। ऐसा दिख रहा है जैसे कि आप अपने आप को थोड़ा डील करना चाहते हो अच्छे तरीके से, थोड़ा सा अपने आप को फील करना चाहते हो। मैं देख पा रही हूँ कि यस, आप अपने आप को अपनी लाइफ में एडजस्ट करते हुए भी दिखाई दे रहे हो। आपकी लाइफ, आपकी पूरी लाइफ मैं देख पा रही हूँ कि आपको आगे बस जाना है, आपको आगे बस करना है, रिश्ते को सही करना है, है ना। तो वो चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं।
यस, मुझे ऐसा फील होता है जैसे कि आपके पार्टनर को आपके साथ एक जो होता है ना कि बहुत ही प्यार से, खूबसूरती के साथ है ना रहना, आ, अच्छा लगे ना लगे लेकिन आपको लगता था, और अब जो है अब आप अपने आप को फ्रेश एकदम से न्यू स्टार्ट करना चाहते हो अपनी लाइफ में, ठीक है। तो मुझे तो यहाँ पे यही दिख रहा है, एक तरफ आपके पार्टनर आपकी तरफ आना चाहते हैं, अपनी गलतियों की माफ़ी मांगना चाहते हैं, लेकिन आप जो है ना डिसाइड कर चुके हो कि आपको अपनी लाइफ में आगे बढ़ना है और डिसीज़न लेना है, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग में मुझे यही दिख रहा है आपके कार्ड्स में। रीडिंग को करते हैं ख़त्म, मिलते हैं फिर से आपसे किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।